जब बात कोविड के खिलाफ vaccine लगवाने की आती है तो एक सवाल है जो आप सबके मन में ज़रूर आया होगा, कौन सी vaccine बेस्ट vaccine है? अगर आपको ऑप्शन मिलता है तो क्या आपको कोवैक्सीन लगवानी चाहिए या फिर Covishield लगवानी चाहिए? इनमें कौन सी vaccine की साइड इफ़ेक्ट सबसे कम है? शुरुआत करते हैं साइड इफ़ेक्ट्स के सवाल से। हम कोई भी इंजेक्शन लेते हैं तो जहां लिया जाता है वहां थोड़ी सी दर्द या सूजन होती है, यह एक लोकल साइड इफ़ेक्ट है। दूसरे होते हैं सिस्टमिक साइड इफ़ेक्ट। इनमें ऐसा होता है कि बुखार, सिर दर्द और थका हुआ महसूस होता है। ऐसा एक दो दिन के लिए रहता है, उसके बाद ठीक हो जाते हैं। एस्ट्राजेनेका की vaccine में साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादा होते हैं फर्स्ट डोज के साथ और सेकेंड डोज के साथ कम होते हैं। ये तीन लोगों में एक को होता है। ये सब कॉमन साइड इफ़ेक्ट है और कुछ रेयर साइड इफ़ेक्ट सभी vaccine के लिए होते हैं। ये जो बहुत बहुत रेयर है लेकिन जानलेवा साइड इफ़ेक्ट्स हैं Covishield के, इनकी बात मैंने इस वीडियो में करी थी, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जाके वीडियो को देख सकते हैं अगर इस पार्ट को और डिटेल में जानना चाहते हैं तो। वैसे ये जो सारे vaccine है दोस्तों, इनके काम करने के तरीके के बेसिस पर इन्हें तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है। पहली कैटेगरी है इनएक्टिवेटेड vaccine, जैसे कि हमारी कोवैक्सीन। एक वायरस को लैब में उगाया जाता है और उस वायरस को ट्रीट किया जाता है केमिकल से, जिससे ये इनएक्टिवेट हो जाते हैं, मतलब ये आपके लिए हार्मफुल नहीं रहता, और फिर इस वायरस को एज ए vaccine इस्तेमाल किया जाता है। दूसरी कैटेगरी है वायरल वेक्टर vaccine, जो हमारी Covishield और रशिया की स्पुतनिक vaccine है। इसमें होता क्या है, Covishield में चिंपांजी अडीनो वायरस लिया जाता है। अडीनो वायरस बस एक फैमिली ऑफ वायरस का नाम है। एक चिंपांजी वायरस लेकर उसका जेनेटिक कोड हटाया जाता है और उस जेनेटिक कोड की जगह सार्स कोव टू वायरस का जेनेटिक कोड डाला जाता है। ये आपके बॉडी के अंदर जाकर vaccine की तरह काम करती है, जिससे बॉडी इम्यूनिटी बिल्डअप कर पाए। सार्स कोव टू वायरस वही वायरस है जिससे कोविड नाइनटीन होता है। लेकिन रसिया की स्पुतनिक vaccine में चिंपांजी अडीनो वायरस की जगह इंसानों का ही एक अडीनो वायरस इस्तेमाल किया जाता है। तीसरी कैटेगरी vaccine की जो कि है एमआरएनए vaccine, जैसे कि फाइजर vaccine और मॉडर्ना vaccine. ये एक फोटो है आपके सामने सार्स कोव टू वायरस की, जिससे आपको कोविड नाइनटीन होता है। ये जो बॉल सी शेप दिख रहा है जिसमें ये रेड रेड चीज बाहर निकली हुई है, इन रेड रेड चीजों को कहा जाता है स्पाइक प्रोटीन्स। अब आप सब जानते हैं ह्यूमन बॉडी के अंदर डीएनए होता है, ऐसे ही वायरस के अंदर आरएनए होता है। एमआरएनए का मतलब है मैसेंजर आरएनए। तो स्पाइक प्रोटीन से एमआरएनए को निकाला जाता है और आपके बॉडी के अंदर vaccine की तरह काम करती है और इसके साथ सेल्यूलर ह्यूमरल इम्यूनिटी एंटीबॉडी बनाते हैं। और एक बहुत बड़ा सवाल, जो कौन सी vaccine ले अगर चॉइस है तो कोवैक्सीन या Covishield या फिर फाइजर का इंतजार करना चाहिए। कोवैक्सीन अगर ले तो दो डोजेस कोवैक्सीन के लेने होते हैं और वो दो डोजेस चार हफ्ते अपार्ट लेना चाहिए। छह हफ्ते बाद पूरा इम्यूनाइजेशन कंप्लीट और उसके बाद प्रोटेक्शन शुरू हो जाएगा।
और अभी तक की इंटरिम डेटा ये कहता है कि 81% प्रोटेक्शन होगी इन vaccine से। Covishield इसका एक डोज से 70% प्रोटेक्शन मिलती है और अगर दूसरा डोज लेना है तो उससे अगर थोड़ा डिले किया जाए तो इसका असर ज़्यादा रहता है। तो Covishield का दोनों डोजेज लेने में टाइम लगता है। तो जो भी vaccine मिल रही है वो vaccine आपको लेनी चाहिए। और अगर बात करें उन लोगों की जिनको डायबिटीज है या फिर अस्थमा की प्रॉब्लम है या फिर हाई ब्लड प्रेशर है, क्या इन लोगों को vaccine लेनी चाहिए? तो दोस्तों सभी को vaccine लेनी चाहिए। Vaccine नहीं लेने की एक ही कॉन्ट्रा इंडिकेशन है, अगर आपने पहला डोज लिया है उस डोज के बाद कोई रिएक्शन हुई है तब दूसरा डोज नहीं लेना चाहिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपके vaccine को लेकर सारा डाउट्स क्लियर हो गए होंगे इस वीडियो में। अगर नहीं हुए आप फिर भी मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर। और दूसरा, सुरक्षित रहिए, सेफ रहिए जब तक आपकी vaccine लगवाने की बारी नहीं आती। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।